अभी तक हमने काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट को बड़े ही सिस्टमैटिक तरीके से वन बाय वन हमने कवर किया है और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Zener Diode के बारे में कि ये कैसे आपके नॉर्मल PN junction diode से डिफरेंट होता है, ये एग्जैक्टली होता क्या है, किस तरीके से काम करता है, ये रिवर्स बाइसिंग क्या होता है, फॉरवर्ड बाइसिंग क्या होता है, इसे हम कहाँ यूज़ कर रहे होते हैं, इसके एप्लीकेशन के बारे में भी बात करेंगे। तो अगर आपको ये सारी बातें जानना है तो इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कुछ नया है तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। तो डायरेक्ट अगर मेन मुद्दे की बात अगर आपको बताया कि Zener Diode जो है कैसे आपके नॉर्मल PN junction diode से डिफरेंट है, तो PN junction diode में हमने आपको बताया था कि वो रिवर्स डायरेक्शन में अगर आप करंट फ्लो करवाने की कोशिश करते हैं तो वो फ्लो नहीं करता है, उसको वो ब्लॉक कर देता है, बट फॉरवर्ड करंट को वो अलाउ करता है। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है, जैसा हमने आपको बताया था कि भाई ये जो डायोड होता है वो सेमीकंडक्टर मटेरियल से मिलकर के बनाई जाती है। दो प्रकार का सेमीकंडक्टर मटेरियल लिया जाता है, एक पी टाइप सेमीकंडक्टर होता है, एक एन टाइप सेमीकंडक्टर होता है। साइड बाय साइड आपको जोड़ते हैं तो आपका एक PN junction diode बन जाता है। तो एक को हम एनोड कह रहे होते हैं, दूसरे को कैथोड कह रहे होते हैं, या पॉजिटिव कह सकते हैं, नेगेटिव कह सकते हैं। तो अगर आपका जो करंट का डायरेक्शन है, अगर आप इस तरफ से करंट फ्लो करवाने की कोशिश करते हैं पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, तो ऐसे करंट फ्लो करवाना है तो बैटरी को किस तरीके से आप करंट करेंगे, बैटरी में करंट कैसे फ्लो होता है, पॉजिटिव से नेगेटिव के डायरेक्शन में फ्लो होता है, तो बैटरी को हम लोग इस तरीके से कनेक्ट करेंगे तो आपका करंट जो है ऐसे फ्लो होगा। तो इसे हम फॉरवर्ड बाइसिंग कहते हैं। तो हमने देखा था कि PN junction diode में इस फॉरवर्ड बाइसिंग के कंडीशन में करंट फ्लो कर रहा था, यानी कि ये जो डायोड है वो ऑन हो जा रहा था। और जब रिवर्स बायस कर रहे थे, यानी कि करंट के डायरेक्शन को हम उल्टा करने की कोशिश कर रहे थे, हम चाह रहे थे कि भाई अब जो है करंट का डायरेक्शन इस तरफ से हो, यहाँ से करंट फ्लो करे, तो ये जो डायोड है उसे फ्लो होने नहीं दे रहा था, वो उसको ब्लॉक कर दे रहा था, ये ऑफ हो जा रहा था। तो इसी वजह से हमने आपको कहा था कि इसको एक प्रकार का स्विच समझिए कि जब भी जो है फॉरवर्ड डायरेक्शन में करंट फ्लो होता है तो ये ऑन हो जाता है, और जैसे ही रिवर्स डायरेक्शन में करंट फ्लो करवाने की कोशिश करते हैं तो वो ऑफ हो जाता है, करंट को फ्लो होने नहीं देता है, सर्किट को ब्रेक कर देता है। फिर भी अगर आप रिवर्स डायरेक्शन में वोल्टेज को बढ़ाते ही चले जाते हैं, बढ़ा रहे बढ़ा रहे बढ़ा रहे, एक पॉइंट के बाद क्या होता है कि रिवर्स डायरेक्शन से भी बहुत ज़्यादा करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है। अब ये जो बहुत ज़्यादा करंट फ्लो हो रहा है वो एवलांच इफेक्ट की वजह से होता है। अब इस इफेक्ट के कारण जो है इतना ज़्यादा हीट जनरेट होता है कि आपका जो डायोड है वो जल जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि इन शॉर्ट अगर मैं बताऊँ तो रिवर्स डायरेक्शन में जो है आपका PN junction diode करंट अलाउ नहीं करता है, बट फिर भी अगर बहुत ज़्यादा वोल्टेज अब इंक्रीज करते हैं, ब्रेकडाउन वोल्टेज अगर आता है जहाँ पर आपका डायोड का ब्रेकडाउन हो जाता है और वो जो है जल जाता है, ख़राब हो जाता है। दूसरी अगर अगर हम Zener Diode की बात करें तो Zener Diode में क्या है कि ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में तो करंट को अलाउ करता ही है, जिस तरीके से आपका नॉर्मल डायोड करता है। साथ ही साथ अगर रिवर्स डायरेक्शन में भी करंट आप फ्लो करवाना चाहते हैं तो उसको ये अलाउ करता है, ये जलता नहीं है। और सबसे अच्छा बात इसका ये है कि रिवर्स डायरेक्शन में आप Zener Diode से जितना भी करंट फ्लो करवा लें, इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है, जो वोल्टेज है, अगर आप मेज़र करते हैं वोल्ट मीटर या मल्टीमीटर से, तो आपको कांस्टेंट मिलने वाला, यानी कि सेम मिलने वाला, वो बदलेगा नहीं।
अगर मान लीजिए 100 एम्पेयर का करंट फ्लो करवा रहे हैं तो भी उतना ही वोल्टेज मिलेगा, 200 एम्पेयर का करंट फ्लो करवा रहे हैं तो भी उसका जो पोटेंशियल डिफरेंस है, जो वोल्टेज है, वो आपको सेम मिलने वाला है। और ये बहुत ही अमेजिंग प्रॉपर्टी है। इसी प्रॉपर्टी की वजह से हम इस Zener Diode को जो है as a voltage regulator use करते हैं, यानी इनपुट में आप जितना भी वोल्टेज दे दे, आउटपुट में ये आपको फिक्स्ड वोल्टेज देने वाला है। अब ऐसा क्यों, इसके पीछे की कहानी के बारे में अगर हम बात करें कि, कि ये कैसे रिवर्स करंट को अलाउ कर पा रहा है, तो ये हो पाता है डोपिंग कंसंट्रेशन की वजह से। अब ये डोपिंग कंसंट्रेशन क्या होता है, डोपिंग क्या होता है, तो हमने आपको पहले ही बताया कि भाई इसे जो है सेमीकंडक्टर मटेरियल से बनाई जाती है। सेमीकंडक्टर जैसे कि सिलिकॉन, जर्मेनियम। तो अगर सिर्फ आप सिलिकॉन एटम से या जर्मेनियम एटम से आप पूरा मटेरियल बना रहे हैं तो उसे हम प्योर सेमीकंडक्टर मटेरियल कहते हैं। अब इस प्योर सेमीकंडक्टर मटेरियल की कंडक्टिविटी की बात करें या रेजिस्टिविटी की बात करें, ये ना ही बहुत ज़्यादा होता है ना ही बहुत कम होता है, ये इंसुलेटर और कंडक्टर के बीच में होता है। तो इसके कंडक्टिविटी और रेजिस्टिविटी को बढ़ाने घटाने के लिए हम बाहर से किसी दूसरे एटम को ऐड कर रहे होते हैं। तो जो दूसरा एटम हम ऐड कर रहे होते हैं इस प्योर सेमीकंडक्टर मटेरियल में, इसे ही डोपिंग कहा जाता है। अब ये डोपिंग ही करके जो है इस प्योर सेमीकंडक्टर मटेरियल से आप दो प्रकार का सेमीकंडक्टर मटेरियल बनाते हैं। एक को हम कहते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर और दूसरा होता है पी टाइप सेमीकंडक्टर। जब इस प्योर सेमीकंडक्टर मटेरियल में आप फॉस्फोरस आर्सेनिक डालते हैं जिसके वैलेंस शेल में जो है पाँच इलेक्ट्रॉन होता है, तो आपका एन टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल बन जाता है। और जब इसी प्योर सेमीकंडक्टर मटेरियल में आप बोरोन को डाल रहे होंगे जिसके आउटर शेल में तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, तो वो पी टाइप सेमीकंडक्टर बन जाएगा। और इसी N type P type semiconductor को हम साइड बाय साइड जोड़ करके जो है हम PN junction diode बनाते हैं। और जब भी आप इसको साइड बाय साइड जोड़ते हैं तो बीच में जो है एक डिप्लीशन रीजन का फॉर्मेशन हो जाता है। डिप्लीशन रीजन वो जगह है जहाँ पे कोई भी चार्ज कैरियर नहीं होता है, कोई आयंस वहाँ पे नहीं रहता है। इसको हमने डिटेल में जो है डायोड वाले वीडियो में कवर कर रखा है। और Zener Diode का भी जो कंस्ट्रक्शन है वो पूरे तरीके से सेम होता है आपका PN junction diode की तरह। फ़र्क यहाँ पे ये होता है कि Zener Diode में जो डोपिंग आप कर रहे हैं, बाहर से जो आपने एटम ऐड कर रखा है वो ज़्यादा कर रखा है, हाईली डोप्ड होता है। तो इससे होता क्या है कि बीच में जो जंक्शन आपका बनने वाला है, जिसे PN junction कहा जाता है, डिप्लीशन रीजन कहा जाता है, वो डिप्लीशन रीजन आपका PN junction diode में ज़्यादा होता है और Zener Diode में जो है वो पतला होता है। इससे फ़ायदा ये होता है कि जो रिवर्स डायरेक्शन में आप वोल्टेज अप्लाई कर रहे थे, फिर वो जब कंडक्ट करना स्टार्ट करता है, जिसे हम ब्रेक डाउन कहते हैं, तो जो ब्रेक डाउन वोल्टेज है PN junction diode में आपको ज़्यादा होता है आपके Zener Diode के कंपैरिजन में। और Zener Diode में जो ब्रेक डाउन वोल्टेज है उसे ब्रेक डाउन वोल्टेज नहीं, जेनर वोल्टेज कहा जाता है।
और इस चीज़ को जो है VI characteristic से भी देख सकते हैं कि कैसा कुछ दिखता है ये। ये VI characteristic क्या होता है, ये बताता है कि आप डायोड या Zener Diode के अक्रॉस जो वोल्टेज दे रहे हैं उसको बढ़ा रहे हैं तो करंट किस तरीके से बढ़ रहा है घट रहा है, उस चीज़ को जो है ये ग्राफ दर्शाता है। तो ये कुछ इस प्रकार का दिख रहा होता है। तो ये वाला जो रीज़न है वो आपका रिवर्स बायस को जो है दिखा रहा होता है कि रिवर्स बायस का आपका नेचर कैसा होगा और ये वाला फॉरवर्ड बायस का। तो जैसा कि हमने बताया था कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में जब आप करंट फ्लो करवाएंगे तो दोनों का नेचर सेम होगा, वो सेम जैसा दिखेगा। बट रिवर्स बायस में क्या होता है कि जो normal PN junction diode है उसमें जब वोल्टेज बढ़ा रहे होते हैं, बढ़ा रहे होते हैं, बढ़ा रहे होते हैं तो ज़्यादा वोल्टेज देना पड़ता है, तब जाके इसका ब्रेकडाउन आया। और जब ये ब्रेकडाउन आता है तो कितना सारा करंट फ्लो हो रहा है आप देख पा रहे हैं। और दूसरी ओर Zener Diode का अगर आप देखेंगे तो आप वोल्टेज बढ़ाते बढ़ाते हैं तो इसका जो जेनर वोल्टेज है वो कम होता है आपके ब्रेकडाउन वोल्टेज से। अब देखिए यहाँ भी आपका काफ़ी करंट देखने मिल रहा है, बट इन दोनों ही करंट में ना काफ़ी डिफरेंस है। जैसा कि हमने बताया था कि जो normal PN junction diode है यहाँ पे जो करंट आपको देखने मिलता है वो एवलांच इफेक्ट की वजह से होता है, जिसके वजह से आपके जंक्शन में काफ़ी ज़्यादा हीट जनरेट होता है और आपका डायोड जल जाता है। बट यहाँ पे चूंकि जंक्शन आपका पतला है तो डायरेक्टली इलेक्ट्रॉन जो है ना वो जंप करके जा रहा होता है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से। अब ये इलेक्ट्रॉन जंप कैसे करता है, ये डिप्लीशन रीजन एग्जैक्टली होता क्या है, ये सारी बातें जो है इसके वर्किंग के बारे में हमने डायोड वाले वीडियो में ऑलरेडी कर रखा है, तो उसको रिपीट नहीं करेंगे। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वाली वीडियो को क्लिक करके आप देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आया होगा। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वाले PLAYLIST पे क्लिक करके देख सकते हैं।